हेलो फ्रेंड, मैं कुमार सौरभ Solar Academy में आपका स्वागत है। फ्रेंड, हम लोग आज की वीडियो में जानने वाले हैं loom solar panel का price list. Loom solar panel किस किस प्राइस में मार्केट में अवेलेबल है, पहले हम ये जान लेते हैं कि loom solar मार्केट में सबसे पहले कब लॉन्च हुआ। loom solar जो स्टार्ट हुआ है 2018 में स्टार्ट हुआ है और इसका हेड ऑफिस फरीदाबाद में है, यानी हरियाणा में है। इस फॉर्मेट में हम जानेंगे इस साइड जो पैनल होगा जितने वाट का वो देखेंगे, इस साइड जो होगा पैनल का प्राइस क्या होगा यहाँ देखेंगे, और ईच वाट आपको बताया था मैंने पिछले वीडियो में कि पैनल जो मिलता है ईच वाट पे मिलता है, यानी एक वाट का कितना कॉस्ट पड़ेगा उसके हिसाब से पैनल मिलता है मार्केट में। जैसे कि एक वाट का कितना कॉस्ट आएगा वो हम इस साइड देखेंगे। और मैं आपको ये भी बता दूं कि loom solar मैक्सिमम जो है मोनोक्रिस्टलाइन सोलर पैनल ही मैन्युफैक्चरिंग करता है। हालांकि पैनल तो और पॉलीक्रिस्टलाइन भी करता है और एसी पैनल भी करता है। एसी पैनल क्या है ये मैंने स्पेशली इस पे वीडियो बना के अपलोड भी कर रखा है कि एसी पैनल क्या है। तो loom इस पे भी जोरों शोरों से काम कर रहा है एसी पैनल को लेके, इसको भी मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है जोरों शोरों से। और सबसे ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग करता है मोनोक्रिस्टलाइन। कॉस्ट जो होता है मोनो का पॉली से ज़्यादा महंगा होता है। तो इससे पहले वीडियो में मैंने जो बताया था वो पॉलीक्रिस्टलाइन का Price List था, लेकिन loom जो है मैक्सिमम मोनोक्रिस्टलाइन ही मैन्युफैक्चरिंग करता है, इस वजह से मैं मोनोक्रिस्टलाइन का Price List बताऊंगा। तो सबसे पहले नंबर पे हम देखते हैं loom का जो सबसे छोटा पैनल है 10 वाट का पैनल मैन्युफैक्चरिंग करता है और वो पैनल है 12 वोल्ट का, और इसका प्राइस जो होगा सात सौ पचास रुपये में आपको मार्केट में मिलेगा। और इसका जो एक वाट सिंगल वाट का प्राइस होगा वो पचहत्तर रुपये यानी सेवेंटी फाइव रुपीज़। इसके बाद देखते हैं हम लोग अगला पैनल जो 20 वाट का है, ये भी 12 वोल्ट का पैनल है और इसका जो प्राइस पड़ेगा एक हज़ार तीन सौ रुपये और इसका ईच वाट यानी सिंगल वाट का जो कॉस्ट आएगा वो सिक्सटी फाइव रुपीज़। मैं आपको ये भी बता दूं कि ये जो पैनल आप परचेस करते हो चाहे वो किसी भी कंपनी का है, ये Price List जो बता रहा हूं मैं ये एक पैनल का है, लेकिन आप एक पैनल परचेस नहीं कर सकते हो। आपको कम से कम एक कार्टून में पैक में जितना पैनल आते हैं, कम से कम तीन पैनल आते हैं, मैक्सिमम पांच पैनल आते हैं, तो छोटा पैकेट होता है, तो उसको आप परचेस करोगे देन आपको ये प्राइस मिलेगा। आप चाहोगे कि एक सिंगल पैनल एक ही पैनल ले तो इस प्राइस में मिल जाए तो आपको नहीं मिल सकता है। और दूसरा चीज़, ये सब पैनल चाहे किसी कंपनी का, उस कंपनी का जो डिस्ट्रीब्यूटर है वहां से परचेस करोगे देन आपको ये प्राइस में मिलेगा। आप किसी ऐसे डिस्ट्रीब्यूटर से परचेस कर रहे हो जो हर तरह का पैनल रखता हो, चाहे वो loom का हो, एक्साइड का हो, वारी का हो, tata का हो, मतलब हर तरह का अगर पैनल रखता है देन वो आपको इस प्राइस में शायद ना दे सके। या अभी loom का बात, बात कर रहा हूं मैं, तो loom के डिस्ट्रीब्यूटर का प्राइस है ये, डिस्ट्रीब्यूटर आपको इस प्राइस में देगा। तो चलिए आगे देखते हैं। अगला जो पैनल है वो 40 वाट का पैनल है, भाई ये भी 12 वोल्ट का है। इसका जो प्राइस आएगा वो एक हज़ार नौ सौ रुपये पड़ेंगे और इसका जो एक वाट यानी सिंगल वाट का जो प्राइस पड़ेगा वो फोर्टी सेवन रुपीज़। वाट में ज़्यादा बड़ा पैनल ले रहे हैं तो ईच वाट पे कमता चला जा रहा है रेट। ऐसा इसलिए हो रहा है कि 40 वाट का मान लो पैनल ले रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग जो करेगा कंपनी वो सिर्फ एक पैनल बनाएगा, लेकिन आप छोटे पैनल लोगे 40 वाट का तो यहाँ पे चार बार पैनल बनाना पड़ेगा, चार अलग अलग पैनल 10 वाट का।
तो इसलिए यहाँ पे लेबर को चार बार काम करना पड़ेगा, चार पैनल को मैन्युफैक्चरिंग करना पड़ेगा यहाँ पे एक बार। इसलिए लेबर कॉस्ट की वजह से यहाँ पे ज़्यादा कॉस्ट हमें देना पड़ता है छोटे पैनल में। और दूसरा चीज़ है, ज़्यादा मटेरियल यूज होता है छोटे पैनल पे, इस वजह से भी इसमें ज़्यादा कॉस्ट पड़ता है। तो आगे देखते हैं हम लोग, 50 वाट का पैनल है, ये भी मोनोक्रिस्टलाइन पैनल है। इसका जो कॉस्ट पड़ेगा वो दो हज़ार चार सौ रुपये है। इसका जो एक वाट का प्राइस होगा वो फोर्टी सेवन रुपीज़। इसके आगे चलते हैं, 75 वाट का पैनल है, ये भी मोनोक्रिस्टलाइन पैनल है। इसका जो प्राइस पड़ेगा चार हज़ार रुपये और इसका जो एक वाट का प्राइस होगा वो फिफ्टी थ्री रुपीज़। इसके आगे देखते हैं हम लोग, 125 वाट का पैनल है, ये भी मोनोक्रिस्टलाइन पैनल है। इसका जो प्राइस होगा छः हज़ार रुपये। इसका जो एक वाट का प्राइस होगा वो फोर्टी एट रुपीज़। इसके आगे चलते हैं, जो इससे बड़ा पैनल है यानी 180 वाट का पैनल है, मोनोक्रिस्टलाइन पैनल है, उसका जो प्राइस पड़ेगा सात हज़ार पाँच सौ रुपये और इसका जो एक वाट का प्राइस होगा वो फोर्टी टू रुपीज़। इसके आगे देखते हैं हम लोग 375 वाट का, यानी हम देख पाएंगे यहाँ पे कि मोनोक्रिस्टलाइन जो है मैक्सिमम छोटे पैनल ही मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है, बड़े पैनल बहुत कम कर रहा है। सबसे बड़े पैनल में सिर्फ एक ही पैनल मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है, वो है 375 वाट का, तो वो भी मोनोक्रिस्टलाइन पैनल है। उसका जो प्राइस पड़ेगा बारह हज़ार रुपये। इसका जो एक वाट का प्राइस होगा वो बत्तीस रुपये यानी थर्टी टू रुपीज़। आप देख पाओगे एक वाट का यहाँ पे सेवेंटी फाइव रुपीज़ पड़ रहे हैं, यहाँ पे एक वाट का जो प्राइस पड़ रहा है वो बत्तीस रुपये पड़ रहे हैं। कितने अंतर है, दुगने से भी ज़्यादा का अंतर है यहाँ पे। वो ऐसा इसलिए मैंने बताया अभी जस्ट आपको कि छोटे पैनल पे ज़्यादा लेबर कॉस्ट आता है, ज़्यादा मटेरियल यूज होता है बड़े पैनल के मुकाबले। तो यहाँ पे हम देख पाएंगे 375 वाट पे हम ले रहे हैं बत्तीस रुपये ईच वाट पे, यहाँ पे 10 वाट पे सेवेंटी फाइव रुपीज़ ईच वाट पे। तो अगले वीडियो में हम जानेंगे डिफरेंट कंपनी यानी अदर कंपनी जो अब तक में मैंने अपलोड नहीं कर रखा है उसका Price List देखेंगे। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब तो कर ही लेना, क्योंकि हम इस चैनल में सोलर से रिलेटेड वीडियो और बाकी पावर सेक्टर से रिलेटेड वीडियो मैं अपलोड करता ही रहता हूँ। अगर कुछ जानना हो, कुछ पूछना हो या कुछ सजेशन देना चाहते हो आप मुझे, देन कमेंट करके बताना कि आप क्या जानना चाहते हो। आज का क्वेश्चन आपके लिए, आपको आज ये बताना है कि क्या आपने loom solar के बारे में आज से पहले सुना था या नहीं। अगर सुना था तो आप हाँ लिखना, नहीं सुना था तो लिखना नहीं। तो इसका आंसर हाँ या ना में जवाब दे सकते हो या पूरा आंसर भी लिख सकते हो। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।